अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बकरीद माशाल्लाह करीब आती जा रही है, तो मैंने सोचा घर की cleaning से रिलेटेड जितने भी काम है ना वो मैं अभी से शुरू कर दूँ, क्योंकि फिर अगर अभी पेंडिंग में डाल दूँगी तो ईद के दिन करीब आते जाएंगे और टाइम कम होने की वजह से फिर मुझसे चीज़ें अच्छे तरीके से मैनेज नहीं होंगी। दिन भी घर की cleaning से रिलेटेड काम का बर्डन होता है ना, उस दिन मैं कोशिश करती हूँ राइस बना लूँ। एक तो जल्दी बन जाते हैं और फिर रोटी पकाने से ना जान छूट जाती है, तो इसलिए आज मैं बनाऊँगी चिकन बिरयानी। इतना गंद ये कहाँ से निकाला है तुमने सारा?
ये बाजी इधर से मैंने निकाला है।
ये इधर ऊपर से तुमने आज सारे साफ किए हैं?
हाँ जी बाजी। हाँ जी बाजी, ये सारे सारे ये सारे इधर से लेके ये ऐसे सारे ये वाले।
हम्म, चलो ये तो अच्छा किया। अच्छा ईद भी आ रही है, तुमने सारी पक्की सफाई कर दी है। बस अब ये है कि ये गंद सारा यहाँ से उठा लो, वरना ये सारा ना किचन में फैल जाएगा।
हाँ जी। ठीक है बाजी। ठीक है बाजी।
ठीक है। मेरे किचन में जितनी भी ड्रॉर्स या कैबिनेट्स हैं ना वो वीकली बेसिस पर साफ़ होती रहती हैं। अंदर से सब कुछ साफ़ है, drawers, cabinets, everything, but shelves या कैबिनेट्स के ऊपर की ये वाली जो जगह होती है ना, यहाँ पर बहुत डस्ट, बहुत मिट्टी थी और मैंने तो सोचा भी नहीं था कि मेरी हेल्पर्स यहाँ से भी क्लीन कर देंगी, लेकिन आज उन्होंने बड़ा ही अच्छा काम किया, मेरा दिल खुश हो गया। मेरे बग़ैर कहे आज उन्होंने ये सारा यहाँ से देखें कैसे आपको वाइट दिखाई दे रहा है, वरना ये यहाँ पर पहले इतनी डस्ट थी ना, यकीन करें कि वाइट जगह तो नज़र ही नहीं आती थी। फ्रिज के ऊपर वाली जगह भी देख लें, बिल्कुल क्लीन है, साफ़ है। अच्छा, इधर फ्रिज के ऊपर ना पहले मैंने एक कवर बिछाया हुआ था, वो कवर जो है वो मेरा फट गया था। अब यहाँ फ्रिज के अलग से कवर्स मिलते हैं, वो मैं मंगवाऊंगी और ऊपर डाल दूंगी ताकि फ्रिज के ऊपर वाली जगह जो है ना वो गंदी ना हो। आज सारे फुट मैट्स मैंने और समिया ने मिलकर वॉश कर लिए हैं और यहाँ पर सिर्फ आपको चार नज़र आ रहे हैं, बाकी सारे फुट मैट्स जो है ना वो छत पर हैं। इसके अलावा घर में तीन रग्स ऐसे थे जो साइज़ में बहुत बड़े थे, वो भी छत पर ही मैंने और समिया ने वॉश किए हैं और वहीं पर हमने ड्राई होने के लिए डाल दिए हैं। यहाँ बिल्कुल राइट में आपको एक फुट मैट नज़र आ रहा है ब्लैक कलर का, ये थोड़ा सा फट गया है और ये क्योंकि बाहर रखा रहता है ना तो धूप पड़ती रहती है, उसकी वजह से शायद थोड़ा सा ये डैमेज हो गया है। दो तीन दिन तक मेरा इरादा है मार्केट जाऊंगी तो फिर वहाँ से नया फुट मैट ले आऊँगी। अच्छा, जो घर के अंदर रखने वाले फुट मैट्स हैं ना वो मेरे अलग हैं और जो बाहर रखने वाले हैं वो अलग हैं। अभी जैसे यहाँ पर आपको ये बेबी पिंक कलर का और येलो और ग्रे कलर का नज़र आ रहा है ना, तो घर के अंदर जितने भी फुट मैट्स हैं वो इसी स्टफ़ में मैंने रखे हुए हैं। पाँच से छः फुट मैट्स बिल्कुल इसी स्टफ़ में मेरे पास और भी हैं, वो ड्राई होने के लिए छत पर डाले हुए हैं। और ये मैंने लिए थे लेट लिव से, let live I think, let live या लेट लाइव इसको बोलते हैं, और इनका जो आउटलेट है वो एम्पोरियम मॉल में है।
चलें अभी थोड़ा सा मैं टॉपिक के बारे में बात करती हूँ, साथ साथ आप लोग देखते रहिएगा कि क्या क्या cleaning से रिलेटेड हम लोगों ने आज मिलजुल कर काम किया। तकरीबन आज से डेढ़ साल पहले जब मैं यूट्यूब पर काम कर कर के थक चुकी थी, मुझे फ़ील हो रहा था कि मेरा चैनल ग्रो नहीं हो रहा, मुझे पता लग रहा था मुझे व्यूज़ नहीं आ रहे। हालांकि मैं अपनी तरफ से ना बेस्ट काम कर रही थी, मुझे लगता था कि मैं बेस्ट काम कर रही हूँ, लेकिन इसके बावजूद भी वो कहते हैं ना कि मेहनत का सिला नहीं मिल रहा था, और जब मेहनत का सिला नहीं ना मिलता तो इंसान डिप्रेस होता ही होता है, क्योंकि बिल आखिर इंसान तो इंसान है। जब मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जाने लगी ना तो मेरे पास दो ही रास्ते थे जो मुझे नज़र आए उस वक्त ना, कि या तो मैं चैनल बंद कर दूं या फिर मैं किसी बड़े youtuber से राब्ता करके और मैं उनसे शाउट आउट का बोलूं। एक youtuber शाउट आउट देने के लिए ना एक अच्छी खासी हैंडसम अमाउंट आपसे लेता है, जो कि उसका राइट भी है। देखें वो लोग भी बिज़नेस कर रहे हैं, जो भी youtuber है ये उनका यूट्यूब उनका बिज़नेस है और बिज़नेस के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस तो होते ही हैं। मेरी जो मेंटल स्टेट थी उस वक्त, मुझे इन चीज़ों की इतनी समझ नहीं थी। मुझे लगता था कि शायद हर इंसान, हर youtuber बड़ी रहम दिल हैं, बहुत अच्छी हैं, मैं किसी को भी कहूँगी और वो मुझे शाउट आउट दे देंगी। मतलब मैं उस वक्त इस तरह से सोचा करती थी। तो खैर जब मैंने शाउट आउट का सोचा तो बहुत सारे नाम मेरे जहन में आए, लेकिन एक नाम पर आकर ना मेरा जहन टिक गया और वो नाम था Fakhra khanum का, क्योंकि मुझे लगता था कि Fakhra बहुत अच्छी हैं, बहुत सेंसिबल हैं और मैं अगर उन्हें शाउट आउट का कहूँगी तो शायद वो मान जाएंगी। मैंने Fakhra को इंस्टाग्राम पर वॉइस मैसेजेस भेजे और सबसे पहले तो मैं Fakhra का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि एटलीस्ट उन्होंने मेरे हर मैसेज का जवाब दिया। अदरवाइज़ आप किसी youtuber को मैसेज करें तो वो तो जवाब तक भी नहीं देती, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो मैं उनका ये शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने मेरे मैसेजेस को रिस्पॉन्ड किया, मुझे जवाब दिया, लेकिन शाउट आउट उन्होंने मुझे नहीं दिया। देखें मैं इसमें उनको बुरा नहीं कह रही, जो उन्होंने बेहतर समझा उन्होंने किया। शायद मैं उस वक्त इस काबिल नहीं थी कि मुझे शाउट आउट दिया जाता। उन्होंने मुझे समझाया कि देखें ये ये आपकी चीज़ें जो हैं ये वीक हैं, आप इसको बेटर करें और एक साल मैं आपको देखूंगी, अगर आ, मुझे लगा कि अब आपका चैनल इस काबिल हो गया है तो फिर मैं आपको शाउट आउट दूंगी। मेरे लिए पैसे देकर शाउट आउट लेना लिटरली कोई प्रॉब्लम ही नहीं था। मतलब साठ सत्तर अस्सी हज़ार रुपये देकर और शाउट आउट ले लेना मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन मसला ये था कि इतनी बड़ी रकम देने पर मेरा दिल मान ही नहीं रही रहा था, वो भी एक शाउट आउट के लिए। मतलब इस बात की क्या गारंटी थी कि एक मैं बहुत बड़ी अमाउंट किसी youtuber को पे भी करूं और शाउट आउट भी मुझे मिल जाए, लेकिन रिजल्ट्स मुझे फिर भी ना मिलें। ऐसे होता है ना। और उस वक्त मुझे इन चीज़ों की भी अकल नहीं थी कि जितनी भी बड़ी यूट्यूबर्स हैं वो मीडिया एजेंसीज़ के साथ लिंक्ड होती हैं और अगर हमें उनसे शाउट आउट लेना है तो हमें उन मीडिया एजेंसीज़ को कांटेक्ट करना पड़ता है। ये सारी चीज़ें मुझे उस वक्त नहीं पता थीं, ये मुझे आहिस्ता आहिस्ता पता चली जैसे जैसे मैं काम करती गई।
तो खैर Fakhra ने मुझे शाउट आउट देने से इनकार कर दिया और मुझे उनकी बात बुरी नहीं लगी बिल्कुल भी, क्योंकि देखें आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मानना या ना मानना वो अगले के ऊपर है। मैं तो उनका आज ये भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि उन्होंने मुझे एटलीस्ट मेरे मैसेजेस को रिस्पॉन्ड तो किया, मुझसे बात तो की, वरना तो आप किसी को भी मैसेज करें, यकीन करें किसी youtuber को आप ईमेल कर दें, किसी youtuber को आप इंस्टा पर कोई मैसेज कर दें, वो जवाब तक नहीं देती हैं। तो मैं कहती हूँ ये उनकी ग्रेटनेस है कि उन्होंने अपने मसरूफ़ तरीन टाइम में से टाइम निकाला और मुझे आ, मेरे मैसेजेस का जवाब दिया। जब मैंने Fakhra से शाउट आउट के लिए कहा ना, तो इन अदर वर्ड्स मैंने उन्हें अपनी हेल्प के लिए ही कहा था ना, ठीक है, और उन्होंने मेरी हेल्प करने से इनकार कर दिया। तो शायद कोई और होता तो उसको बुरा लगता, क्योंकि जब इंसान तरक्की नहीं ना कर रहा होता, मुसलसल नाकामी नाकामी नाकामी, और बड़ी हिम्मत इकट्ठी करके वो दूसरे को हेल्प के लिए कहता है और दूसरा बंदा हेल्प करने से इनकार कर देता है, तो दिल बहुत टूटता है। लेकिन उसी मोड़ पर ना मैंने बहुत संभल कर इस चीज़ को समझा, मैंने उनके इनकार को नेगेटिव नहीं लिया, लेकिन अपने आप से एक वादा किया कि आइंदा कभी किसी को शाउट आउट के लिए नहीं बोलूँगी, ना तो पैसे देकर और ना ही पैसों के बगैर। Fakhra ने जब मेरी हेल्प करने से इनकार किया ना, तो मेरे पास दो चॉइसेस थीं कि या तो मैं चैनल बंद कर दूं, क्विट कर जाऊं, और या फिर चुप करके मेहनत करती रहूं। हो सकता है कि एक दिन मेरी मेहनत रंग ले आए और हो सकता है कि मैं भी ग्रो करना शुरू कर दूं। इस मौके पर मेरे हस्बैंड ने मेरा बहुत साथ दिया, उन्होंने मुझे बहुत इनकरेज किया। सबसे पहले तो उन्होंने मुझे ये बात समझाई कि देखो, तुमने कहा था कि ये तुम्हारा शौक़ है, अगर ये तुम्हारा शौक़ है तो इसको शौक़ की तरह ही पूरा करो। अगर ग्रो नहीं कर रहा है चैनल, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे हैं, तो टेंशन मत लो, क्योंकि हमें इस चैनल से अर्निंग की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ तुम्हारा शौक़ है, इसको शौक़ की तरह लो। खैर उन्होंने मुझे बहुत एनकरेज किया और मुझे भी बात समझ में आई और मैंने सोचा कि नहीं, मैं क्विट नहीं करूँगी, मेहनत करना नहीं छोड़ूंगी, चैनल पर काम करती रहूँगी, अगर अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह ग्रो कर जाएगा, और अगर अल्लाह की मर्ज़ी ही ना हुई तो फिर ग्रो नहीं करेगा, क्योंकि अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर तो पत्ता भी नहीं हिलता। तो बस मैं मायूस नहीं हुई और काम करती चली गई। आज आप लोगों के सामने हूँ, आप लोगों ने बहुत साथ दिया, बहुत प्यार दिया और अब तरक्की की राहें नज़र आने लगी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जी आज इतना काम हम लोगों ने मिलके किया, मुझे तो डिहाइड्रेशन होने लग गई थी क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, स्वेटिंग ज़्यादा होती है, थकावट भी हो गई थी। तो मैंने लीमू पानी बनाया और लीमू पानी में ना मैंने टैंग भी डाल दिया था, वो और ज़्यादा मज़े का बना था। तो मैंने ख़ुद भी पिया, अपनी हेल्पर्स को भी बनाकर पिलाया। बिरयानी भी बन चुकी है। अच्छा, अब जब काम से फ़ारिग होते हैं तो थकावट इतनी ज़्यादा होती है ना, मुझे उस वक्त खाने का दिल नहीं करता। अभी काम से फ़ारिग हुए हुए तकरीबन मुझे दो ढाई घंटे हो चुके हैं। अब मुझे भूख फ़ील होने लगी थी, तो मैं पहले तो जाकर मैंने शावर लिया है, आराम से यहाँ पर बैठी हूँ, अब मैं खाना खा रही हूँ। बिरयानी ठंडी हो गई थी लेकिन मैंने माइक्रोवेव में फिर से गर्म कर ली।
आज जितनी ज़्यादा गर्मी थी ना लाहौर में, लग रहा था कि आंधी तो आएगी ही आएगी, क्योंकि आज यार एक्सट्रीम गर्मी थी, इतनी घुटन, इतनी सफोकेशन फील हो रही थी ना। और वही हुआ, जैसे ही पाँच बजे आंधी का समा बन गया और फिर टूट कर आंधी आई। तो बस ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो मेरी मोटिवेशन के लिए लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और इंस्टाग्राम पर मैं होती हूँ आई तरब खान के नाम से, वहाँ पर मुझे फॉलो कर लीजिएगा। इसी तरह मेरा साथ देते रहें, इसी तरह मुझे प्यार करते रहें और प्लीज़ इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।